Hello everyone, welcome to Solution Hub. तो आज डिस्कस करेंगे class 10th English की बुक First Flight की सेकंड Poem जिसका नाम है Fire and Ice, और इसके आज हम कवर करने वाले हैं क्वेश्चन आंसर्स। तो आपको बता दूं, इसमें मैं टेक्स्ट बुक के जो Question-Answer है उसके साथ साथ बोर्ड एग्जाम के अकॉर्डिंगली जो extra questions हैं वो भी मैंने इस वीडियो में डाले हैं। और अगर आपने अभी तक इसके जो Explanation है Poem की वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो आपको जो Poems हैं उसके आ, मतलब जितने भी Poems हैं उसके Explanation और Question-Answer की Explanation मिल जाएगी। तो पहले ध्यान रखिएगा, सबसे पहले एक क्वेश्चन बता देता हूँ आपको कि Fire and Ice है, उसके जो ऑथर हैं उसका नाम क्या है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। सॉरी ऑथर नहीं, पोइट। तो Poem के पोइट होते हैं, ध्यान रखिएगा। तो इसके कौन है पोइट, रॉबर्ट फ्रॉस्ट, और Poem का क्या नाम है, Fire and Ice. तो ध्यान रखिएगा, पोइट का नेम और Poem का नेम कभी भी पूछ लिया जाता है। तो चलिए क्वेश्चन आंसर्स की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन जो है वो है पेज नंबर 15 का, थिंकिंग अबाउट द Poem. तो उसके फर्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। There are many ideas about how the world will end. अब यहाँ पर काफ़ी चीज़ें बताई गई हैं Poem में कि किस तरह से दुनिया ख़त्म होगी। So do you think the world will end someday? तो आपको लगता है कि दुनिया कभी ख़त्म होगी? Have you ever thought what would happen if the sun got so hot that it burst और ग्रू कोल्डर एंड कोल्डर? तो आपने क्या कभी इस बारे में सोचा है कि अगर जो सन है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाए और इतना ज़्यादा गर्म हो जाए कि वो क्या हो जाए, फट जाए, बर्स्ट हो जाए, या फिर इतना ठंडा हो जाए कि बिल्कुल ही ठंडा होता चला जाए, कोल्डर एंड कोल्डर होता चला जाए। तो आइए इसको देखते हैं। Unfortunately the world is going to end one day and there is nothing we can do about it. अब इतना तो हम श्योर हैं कि दुनिया एक ना एक दिन ज़रूर ख़त्म होगी, और जब दुनिया ख़त्म होगी तो हम, हम इसके लिए कुछ भी नहीं कर पाएंगे, यानी कि हम इसे नहीं रोक पाएंगे इस विनाश को। So there are many ideas as to how it will end. अब हमें ये तो नहीं पता कि दुनिया कैसे एंड होगी, मतलब इसके काफ़ी ज़्यादा आइडियाज़ हैं, but, uh, one can't say surely. लेकिन दुनिया किस तरह से ख़त्म होगी ये कोई भी नहीं कह सकता। मतलब हम आइडिया लगा सकते हैं कि इस तरह से ख़त्म होगी, इस तरह से ख़त्म होगी, बट पक्का कोई भी नहीं कह सकता कि किस तरह से ख़त्म होगी। The reason that life exist only on earth is that the circumstances and temperature is apt to make it possible. अब कई रीजंस होते हैं जिससे कि हम अर्थ पर रह रहे हैं, और वो रीजंस क्या-क्या हो सकते हैं, जो यहाँ की अवस्था है, जो आर्थिक स्थिति वगैरह है, इसका टेम्परेचर है, वो क्या है, काफ़ी ज़्यादा उपयुक्त है, आप्ट है, यानी कि सूटेबल है। यानी कि हम अगर यहाँ पर अवस्था ना होती इस तरह की या फिर टेम्परेचर ना होता तो हम यहाँ पर रह नहीं सकते, यानी कि इसका टेम्परेचर हमारे लिए सूटेबल है तभी रह पा रहे हैं। So if the sun gets so hot one day that it is at the verge of bursting, तो अगर जो सूर्य है, सूर्य देवता हैं, जो हमारे सन है, वो क्या है, काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाएं और इस स्टेज पर आ जाएं at the verge of bursting. अब वर्ज का क्या मीनिंग होता है, very near to doing something, यानी कि किसी चीज़ के बहुत नज़दीक पहुंच जाना। तो ये बर्स्ट होने के काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ जाए, यानी कि फटने की कगार पर आ जाए, then it would lead to rapid destruction as there would be fire everywhere. तो ये इस तरह के विनाश पे आ जाएगा, यानी कि अगर सूर्य काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाए तो इस तरह के विनाश पे आ जाएगा कि हर एक जगह आग ही आग होगी। Conversely if it grows colder and colder, और उसके बिल्कुल अपोजिट, बिल्कुल विपरीत, अगर ये ठंडी होती जाए धरती, there will be ice everywhere. तो यहाँ पर क्या है, धरती पर क्या है, पूरी जगह आइस ही आइस होगी। And life in any form would not be able to sustain at such low temperature. और इतने कम टेम्परेचर पर, यानी कि इतनी ठंडी में सूर्य, सॉरी, धरती पर रहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और यहाँ पर रहन सहन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, यहाँ पर रह नहीं पाएंगे। तो इस तरह से फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन है, for Frost what do fire and ice stand for. तो अब जो फ्रॉस्ट हैं, इसके पोइट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, उनके अकॉर्डिंगली फायर और आइस का मीनिंग क्या आता है, Fire and Ice किस किस चीज़ के लिए आते हैं। So here are some ideas. तो क्वेश्चन में कुछ आइडियाज़ दिए हुए हैं। तो ग्रीड, ग्रीड का क्या मीनिंग होता है, जो लालच या लोभ कह सकते हैं। अवेयर्स का क्या मीनिंग होता है, जो लोभ होता है, यानी कि किसी एक्सट्रीम डिज़ायर फॉर मनी कह सकते हैं, यानी कि काफ़ी ज़्यादा पैसे का लालच होना। सो क्रुएल्टी का मीनिंग होता है काफ़ी ज़्यादा क्रूरता या फिर निर्दयी होना किसी चीज़ के लिए। लस्ट, लस्ट का मीनिंग होता है very strong desire to get something, यानी कि किसी चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा इच्छा रखना। तो आपको लग रहा होगा ये लगभग सभी मिलते जुलते से हैं, तो हमें ध्यान रखिए फायर और आइस के लिए क्या क्या आया है वही बताना है। तो फायर के लिए क्या डिज़ायर आया था, तो इच्छाओं से रिलेटेड ही वर्ड्स आएंगे, और आइस के लिए क्या आया था, हेट्रेड, यानी कि गुस्सा दिखाना, तो उसके, उससे रिलेटेड वर्ड्स आएंगे। तो ये लगभग सिनोनियम में मिलेंगे आपको, ठीक है। नेक्स्ट है कन्फ्लिक्ट। कन्फ्लिक्ट का क्या मीनिंग होता है, यानी कि एक दूसरे से मतलब अपोजिट होना, विपरीत होना, जैसे किसी से सहमति ना होना। जैसे पति पत्नी हैं तो पति कह रहा है कि खाने में ये चीज़ बनेगी आज, और पत्नी कह रही है कि नहीं ये चीज़ बनेगी, तो उनके आपस में ही विरोध कर रहे हैं एक दूसरे का, एक दूसरे से सहमत नहीं हो रहे, तो वो चीज़ है कॉन्फ्लिक्ट। और नेक्स्ट है फरी। फरी का क्या मीनिंग है, काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होना, very great anger. Intolerance, intolerance का मीनिंग होता है इम्पेशंस, यानी कि असहनीय, किसी चीज़ को सहन न कर सकने वाला। रिजिड, रिजिडिटी का क्या मीनिंग होता है, काफ़ी ज़्यादा कठोरता रखना या सख्ती रखना। उसके बाद है इनसेंसिटिविटी, इनसेंसिटिविटी का मीनिंग यहाँ पर क्या है, लैक यानी कि किसी चीज़ की कमी होना। फिर कोल्डनेस यानी कि काफ़ी ज़्यादा ठंडक हो जाना। इनडिफरेंस यानी कि बिल्कुल ही न्यूट्रल हो जाना किसी चीज़ के लिए, यानी कि यहाँ पर जैसे सड़क पर कोई हादसा हो रहा है, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो आप क्या हैं, इनडिफरेंस है, यानी कि आप बिल्कुल न्यूट्रल हो चुके हैं, कांस्टेंट है, आपको ना ही किसी चीज़, अ, कोई एक्साइटमेंट की कुछ, अ, कुछ हो रहा है और ना ही किसी सैडनेस का कुछ आ रहा है, यानी कि आप कांस्टेंट हो चुके हैं, न्यूट्रल हैं। हेट्रेड यानी कि किसी चीज़ की क्रूरता या निर्दयता दिखाना, यानी कि उस पर, अ, घृणा करना किसी चीज़ की। तो इन सब में क्या-क्या मीनिंग किस किस चीज़ के लिए आए हैं तो देख लेते हैं। तो अब फ्रॉस्ट के accordingly fire stand for greed, conflict, fury, cruelty, lust and avarice, whereas ice stand for insensitivity, coldness, intolerance, indifference, rigidity and hatred. तो ये ये वर्ड्स हैं जो इन इन चीज़ों के लिए आए हैं Fire and Ice के लिए, जिनके मीनिंग आपको मैं क्वेश्चन में ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the rhyme scheme of the poem. तो Poem की राइम स्कीम क्या है, मैं आपको Poem की Explanation में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि Poem की राइम स्कीम कैसे चेक करते हैं। तो हमने Poem की राइम स्कीम क्या पढ़ी थी, A B A A B C B C B. तो ये नाइन लाइन्स थी जो कि दो पैराग्राफ्स में डिवाइड थी, और इसकी राइम स्कीम क्या थी, A B A A B C B C B. How does it help in bringing out the contrasting ideas in the poem. और ये जो राइम स्कीम है ये किस तरह से हेल्प कर रही है एक दूसरे के जो अपोजिट है, कंट्रास्टिंग आइडियाज़ हैं, यानी कि अपोजिट आइडियाज़ हैं, उनको दिखाने में Poem के अंदर। तो चेक करते हैं, the contrasting ideas of fire and ice are presented using this rhyme scheme. तो ये जो ऊपर राइम स्कीम दिखाई गई है, इस राइम स्कीम के थ्रू ही क्या है, Fire and Ice को एक दूसरे से अपोजिट दिखाया गया है Poem के अंदर। He mentions that both fire and ice are probable end of this world. और यहाँ पर रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने अच्छे से बता दिया Poem के अंदर हमें कि जो फायर है और आइस है उसके थ्रू जो दुनिया की का विनाश है वो किस तरह से होगा। While he talks about how fire represent desires and can therefore be a cause of the end of the world. अ, जहाँ पर रॉबर्ट ने बताया था, फ्रॉस्ट ने, कि जिस तरह से फायर डिज़ायर के थ्रू एंड होगा दुनिया का, यानी कि इच्छाओं के थ्रू होगा। He also mentions ice in between to symbolize the coldness and indifference toward one another will also be enough to end the world. वहीं उन्होंने ये चीज़ भी बताई है कि जो आइस है वो क्या सिंबलाइज कर रही है, कि जो एक दूसरे से जो इनडिफरेंस है, न्यूट्रल है, यानी कि किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, या फिर किसी चीज़ पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करना है, ये सभी चीज़ें क्या बताती हैं, एक दूसरे से घृणा को बताती हैं, और ये आइस को सिंबलाइज कर रही हैं जिससे कि दुनिया का खात्मा होगा।
In the second stanza he says that he knows of enough hate in the world to be sure that even destruction through ice would be sufficient to bring about the end of the world. और जो सेकंड स्टेंजा था Poem का, उन, उसमें पोइट ने क्या बताया है कि जो हेट है, जो हेट्रेड है, वो इतनी ज़्यादा हो जाएगी दुनिया में कि उसकी वजह से जो दुनिया का विनाश है, डिस्ट्रक्शन है, वो श्योर है और ice would be sufficient to bring out the end of the world. और सेकंड पैराग्राफ में उन्होंने सेकंड स्टेंजा में क्या बताया था कि आइस के थ्रू जो है वो दुनिया का खात्मा होगा, आइस सफिशिएंट होगी। तो इस Poem में दो पैराग्राफ थे, एक में आइस के थ्रू बताया और एक में फायर के थ्रू बताया और उनके मीनिंग भी बताए थे। तो ये तो हो गया आपके टेक्स्ट बुक के Question-Answer. अब कुछ extra questions डाले हैं मैंने इसमें बोर्ड एग्जाम्स के अकॉर्डिंगली। तो इसमें जो बोर्ड एग्जाम के Question-Answers हैं वो भी डाले हैं, यानी कि जो पिछले बोर्ड एग्जाम्स में आ चुके हैं और जो आगे आ सकते हैं इंपॉर्टेंट है वो भी मैंने यहाँ पर ऐड किए हुए हैं, तो वो देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है what has to perish twice. तो Poem के अकॉर्डिंगली किस चीज़ को दो बार नष्ट होना होगा या क्या चीज़ दो बार नष्ट होगी। This world has to perish twice, once through the fire and then through the ice. तो यहाँ पर पोइट ने क्या बताया कि यहाँ पर दो बार जो नष्ट होगी चीज़ वो क्या है, दुनिया। एक बार तो फायर के थ्रू यानी कि लोगों की इच्छाओं के थ्रू, और दूसरी बार आइस के थ्रू यानी कि एक दूसरे से गुस्सा, घृणा वगैरह इन सभी चीज़ों के थ्रू। सेकंड क्वेश्चन क्या है, what does the poet know enough. तो पोइट जो है उसको क्या चीज़ ज़्यादा पता है। So the poet knows that there is enough hatred in this world. तो पोइट को क्या पता है कि इस दुनिया में जो हेट्रेड है, एक दूसरे से घृणा है, वो भी बहुत ज़्यादा है। अब थर्ड क्वेश्चन है, who is also great for destruction. तो दुनिया के विनाश के लिए और भी क्या कामगार चीज़ है। So growing hatred in humans is great for destruction. तो लोगों में जो आपसी घृणा है, आपसी मतभेद है, आपसी एक दूसरे के लिए गुस्सा है, वो भी इस धरती के विनाश के लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल चीज़ है, यानी कि बहुत ही ऊपर की चीज़ है, इससे भी दुनिया का विनाश हो सकता है। अब फोर्थ क्वेश्चन है, what does ice symbolize in this poem. तो इस Poem में जो आइस है वो क्या सिंबलाइज कर रही है, आइस का मीनिंग क्या आ रहा है। So here ice symbolises cold which means hatred. तो यहाँ पर आइस सिंबलाइज कर रही है कोल्ड को और इसका मीनिंग क्या आ रहा है Poem के अंदर, हेट्रेड यानी कि घृणा, एक दूसरे से गुस्सा होना। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, what do people think the world will end. तो लोगों को क्या लगता है कि दुनिया किस तरह से ख़त्म होगी। So the world will be destroyed with fire and ice. तो लोगों के अकॉर्डिंगली जो दुनिया है वो फायर और आइस के थ्रू ख़त्म होगी। एक्चुअल की फायर और आइस के थ्रू नहीं, फायर यानी कि डिज़ायर और आइस यानी कि, अ, हेट्रेड यानी कि घृणा।
Which two things will destroy the world. तो दुनिया में जो दो चीज़ें हैं वो क्या कर सकते हैं, मतलब दुनिया के विनाश के लिए दो चीज़ें क्या क्या बताई हैं इस Poem में। सो वो दो चीज़ें हैं हेट्रेड एंड डिज़ायर, यानी कि एक दूसरे से घृणा, और दूसरी चीज़ क्या है, एक दूसरे जो लोगों की इच्छाएं हैं, यानी कि या तो लोग इच्छा करते करते ही मर जाएंगे या फिर एक दूसरे से घृणा करते करते ही मर जाएंगे। अब सेवन्थ क्वेश्चन है, what is the prediction of the people about how the world will come to an end. तो लोगों के क्या क्या अनुमान है, क्या क्या प्रेडिक्शन है जिससे कि ये दुनिया जो है वो ख़त्म होगी। Some people say that the world will come to an end in a fire, while others say it will come to an end in ice. तो कई लोगों को लगता है कि ये दुनिया जो है वो फायर की वजह से ख़त्म होगी, यानी कि लोगों की इच्छाओं की वजह से ख़त्म होगी, और कईयों को क्या लगता है कि आइस यानी कि हेट्रेड की वजह से ख़त्म होगी दुनिया। अब एट्थ क्वेश्चन है, what is fire a symbol of. तो फायर जो है वो किस चीज़ का सिंबल है? So fire is a symbol of lust and endless desires. तो फायर यहाँ पर किस चीज़ का सिंबल है? एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिज़ायर का। लस्ट का मैंने आपको मीनिंग बताया था, very strong desire to get something, किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा लगाव होना या काफ़ी ज़्यादा उस चीज़ को पाने के लिए उत्सुकता होना, या फिर एंडलेस डिज़ायर यानी कि कभी ना ख़त्म होने वाली आपकी इच्छाएं हैं। तो फायर यही सिंबलाइज कर रही है। अब नाइन्थ क्वेश्चन है, what is ice a symbol of. तो आइस किस चीज़ को सिंबलाइज कर रही है? Ice is a symbol of hatred. तो आइस इसमें क्या सिंबलाइज कर रही है? हेट्रेड को, यानी कि घृणा को, एक दूसरे से आपसी मतभेद को। तो देखिए हर एक क्वेश्चन में लगभग लगभग वही चीज़ें रिपीट हो रही हैं, बस क्वेश्चन क्या है घुमा कर दिए हुए हैं। तो बोर्ड में इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आगे पीछे करके। टेंथ है, why does the poet hold with those who favour fire. तो जो पहला एक्सट्रैक्ट आया था उसमें पोइट क्यों होल्ड कर रहा था, फेवर कर रहा था फायर को, यानी कि जो फायर को लोग प्रायोरिटी दे रहे थे उनके साथ क्यों था। So the poet holds with those who favour fire because the desires for material things is increasing fastly. तो पोइट जो है उन लोगों के साथ क्यों था जो फायर को फेवर कर रहे थे, क्योंकि जो आजकल के लोगों में इच्छाएं हैं वो कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। यानी कि अगर आपके पास मान लीजिए गाड़ी है तो आप उससे बड़ी गाड़ी के लिए सोचेंगे, अगर आपके पास दो रूम वाला फ्लैट है तो आप तीन रूम वाला सोचेंगे, पांच रूम वाला सोचेंगे, अगर आपके पास एक गाड़ी है तो दो गाड़ी के लिए सोचेंगे। तो मतलब कभी ना ख़त्म होने वाली इच्छाएं हैं। आपके पास छोटा फ़ोन है तो आप बड़े फ़ोन का सोचेंगे, फिर उससे बड़े फ़ोन का, फिर महंगे फ़ोन का। तो कभी ना ख़त्म होने वाली इच्छाएं हैं, उसकी वजह से ही जो पोइट है वो फेवर कर रहा है फायर को। अब टेंथ है, who is the poet of the poem. तो इस Poem के पोइट कौन है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट। आपको पहले भी बताया था Poem का नेम और पोइट का नेम याद रखिएगा, कभी भी कहीं भी पूछा जा सकता है।
ट्वेल्थ क्वेश्चन है what is the underlying idea of the poem Fire and Ice. तो Fire and Ice का अंडरलाइंग आइडिया क्या है? So the poet equates fire with desire. तो पोइट जो है वो कंपैरिजन किसका कर रहा है? फायर और आइस का। तो फायर को किससे इक्वालिटी दे रहा है? डिज़ायर के साथ, यानी कि इच्छाओं के साथ। एंड आइस विद हेट्रेड, और आइस को किससे दे रहा है? एक दूसरे से के आपसी मतभेद या घृणा से, हेट्रेड से। So both of these are growing with enormous speed. तो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही हैं, यानी कि जैसे जैसे लोगों की इच्छाएं बढ़ रही हैं किसी चीज़ के लिए, वैसे वैसे आपसी घृणा, आपसी मतभेद भी बढ़ते जा रहे हैं। If we don't check them for, uh, from growing the world will perish. और अगर हम ये चेक नहीं करेंगे कि ये कितनी स्पीड से बढ़, बढ़ रहे हैं तो दुनिया एक दिन बहुत ही जल्दी विनाश पर आ जाएगी। So we must restrain our desires and love our fellow beings. तो हमें अपनी इच्छाओं को भी कम करना चाहिए भैया, ध्यान रखिए। जैसे जैसे आप ज़्यादा इच्छाएं करेंगे आपके पैसे भी लगेंगे और आपकी कभी ना ख़त्म होने वाली इच्छाएं भी बढ़ती जाएंगी। तो थोड़ा इच्छाओं को भी, इच्छाओं पे भी लगाव लगाना है, आप, लगाम लगानी है और अपने आसपास के लोगों से घृणा करने के बजाय उनसे प्यार करना चाहिए। लव our fellow beings, यानी कि आसपास के लोगों से, हमारे रिश्तेदारों से घृणा नहीं करनी चाहिए, उन्हें प्यार देना चाहिए। अब थर्टीन क्वेश्चन है, for Frost what do fire and ice stand for. तो फ्रॉस्ट के अकॉर्डिंगली फायर और आइस किस चीज़ के लिए आ रहे हैं? So the word fire stands for desire. तो फायर वर्ड किस लिए आया? डिज़ायर के लिए। In the poem it indicates all type of greed and lust. तो इस पोएम में क्या है, ये हर एक टाइप की डिज़ायर के लिए, हर एक टाइप की ग्रीड के लिए, भूख के लिए ही इंडिकेट कर रहा है fire word. In today's world mankind's greed is endangering the very existence of the planet earth. तो आज के टाइम में इस दुनिया में क्या हो रहा है अभी कि जो लोगों के मन में जो आ, किसी चीज़ की भूख है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जा रही है और इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है कि वो डेंजरिंग थिंग पर आ गई है, यानी कि विनाशकारी थिंग पर आ गई है और इस दुनिया का कभी भी विनाश कर सकती है। The word ice in the poem indicates hatred and indifference which is as called as ice. और इसमें जो वर्ड आया है आइस, वो क्या इंडिकेट कर रहा है? हेट्रेड को, घृणा को और इनडिफरेंस को, यानी कि जो आपस में ही मतभेद नहीं कर पाते हैं, कांस्टेंट हो जाते हैं, उन लोगों के लिए एज कोल्ड एज आइस। यानी कि इस तरह से न्यूट्रल है जैसे आइस है, आइस को किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे हथौड़ा मार लो या फिर फर्श पे फेंक के घेर लो, वो न्यूट्रल रहेगी, उसने कोई चीख नहीं मारनी है। उसी तरह इंडिफरेंस यानी कि आप भी न्यूट्रल हो जाते हैं, आपको भी किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अब फोर्टीन क्वेश्चन है, देखिए fourteenth question, CBSE board exam 2006, यानी कि बोर्ड एग्ज़ाम 2006 में पूछा गया क्वेश्चन है ये, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, भी दोबारा भी पूछा जा सकता है, एक बार आ चुका है तो ये मतलब नहीं है कि दोबारा नहीं आएगा, तो इस इसे भी पढ़ लेना चाहिए। सो क्वेश्चन क्या है, briefly write about the ideas about how the world will end. तो इसमें आपको वो आइडियाज़ बताने हैं जिससे कि दुनिया ख़त्म होगी। सो The world will end as a direct result of either fire or ice. तो अगर हम पोइट के तरीके से यानी कि डायरेक्टली बात करें तो ये दुनिया कैसे ख़त्म होगी? फायर और आइस के through. Sometime scientist believed that the world would meet its end because of earth's fiery core. तो आ, कई साइंटिस्ट का क्या कहना है कि ये जो दुनिया है वो किस तरह से ख़त्म होगी, दुनिया का विनाश कैसे होगा, अंत कैसे होगा, फायरी कोर से यानी कि गर्म होने की वजह से। While others were convinced that coming ice age would destroy all living things. और उसके अपोजिटली कई साइंटिस्ट का क्या मानना है कि आइस एज की वजह से, यानी कि जो कमिंग आइस एज है, जैसे जैसे बर्फ़ बढ़ती जा रही है, पिघलती जा रही है, वो भी विनाशकारी हो सकती है सभी चीज़ों के लिए। So Frost introduces a more emotional side, associated desire with fire and hatred with ice. तो फ्रोस्ट ने इसे काफ़ी ज़्यादा इमोशनल तरीके से बताया है, जिसमें कि फायर को तो डिज़ायर के थ्रू बताया है और आइस को हेट्रेड के यानी कि घृणा के थ्रू बताया है। अब आता है फिफ्टींथ क्वेश्चन। ये देखिए जी, ये भी बोर्ड एग्जाम 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है? To say that for destruction ice is also great for the poet. तो अगर डिस्ट्रक्शन की बात करें, विनाश की बात करें, तो पोइट के लिए आइस भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है। So what does ice stand for? तो आइस का क्या मीनिंग आता है यहाँ पर? How is it sufficient to bring destruction? और ये विनाश करने के लिए किस तरह से कामगारी है या सहायक है। So ice symbolises hatred. Ice का क्या मीनिंग आता है भाई? हेट्रेड, ध्यान रख लीजिए, बहुत बार वर्ड आ चुका है हेट्रेड, घृणा। तो आइस क्या सिंबलाइज कर रही है? हेट्रेड को। Hate is just as just a powerful as desire. तो हेट क्या है, घृणा क्या है, उतनी ही पावरफुल है जितने की डिज़ायर है। जितना हम लोगों uh, जितना हम किसी चीज़ के लिए लगाव रखते हैं उतना ही लोगों से घृणा भी रखते हैं, ये भी देखिए आप। So while desire consumes quickly, जिस तरह से इच्छाएं बहुत जल्दी आती हैं, hate can occur and linger in people's mind and hearts for years and sometimes even life times. तो जैसे डिज़ायर क्या है, बहुत जल्दी आ जाती हैं, हेट क्या है, वो थोड़ा धीरे धीरे से आता है लोगों के दिलों में, लेकिन कई सालों तक रहता है या कई बार तो क्या है लाइफ टाइम के लिए रह जाता है hate. Hate consumes the hater perhaps even more than the person or group hated and it can ruin lives. और कई बार तो क्या होता है, हेट होता है यानी कि किसी का जो गुस्सा होता है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाता है, इत, इतने एंड पर आ जाता है कि वो किसी एक पर्सन के बजाय एक ग्रुप पर भी हो सकता है और जिससे क्या है कई लोगों की ज़िंदगियां भी बर्बाद हो सकती हैं। Thus hate can be very destructive and sufficient to bring destruction. तो इसीलिए जो हेट है, घृणा है, वो डिस्ट्रक्शन के लिए यानी कि विनाश के लिए काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थिंग है और सफिशिएंट भी है डिस्ट्रक्शन के लिए, यानी कि आराम से इससे डिस्ट्रक्शन हो सकता है। यानी कि अगर हम आपसी मतभेद ही नहीं रखेंगे, एक दूसरे से लड़ाइयाँ करते रहेंगे तो कैसे चलेगा, तो अपने आप ही विनाश संभव है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी, सीबीएसई बोर्ड एग्जाम 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो एक क्वेश्चन क्या है, discuss how extreme behaviour can hasten the end of the world with respect to fire and ice. तो किस तरह का बिहेवियर है जिससे कि दुनिया का एंड होगा फायर और आइस के थ्रू, मतलब फायर और आइस को, अ, के थ्रू पूरा क्या ओवरव्यू आ रहा है वही बताना है Poem का। So fire symbolises desire and ice symbolises hatred. तो देखिए कितनी बार आ चुका है, फायर क्या सिंबलाइज कर रहा है डिज़ायर को, इच्छाओं को, और आइस क्या सिंबलाइज कर रहा है हेट्रेड को। So desire is a kind of intense love और want that focuses people on getting and possessing and acquiring. तो डिज़ायर है, इच्छाएं हैं, वो किसी चीज़ के लिए इतना ज़्यादा प्यार होता है या इतना लगाव होता है कि हम उस चीज़ पर इतना फोकस करते हैं उसे पाने के लिए कि उसमें पूरी तरह से खो जाते हैं और उसे पाकर ही आराम लेते हैं। Our society is full of people who spend their lives working to get a bigger and better TV, a more stylish car और मोर एक्स्ट्रावेजेंट हाउस। और अपनी सोसाइटी है पूरी इस तरह के लोगों से भरी हुई है जो मतलब एक दूसरे को नीचा दिखाने में ही रहते हैं कि अगर उसके पास छोटा टीवी है तो मैं उससे बड़ा और बेटर टीवी लेके आऊँगा, और हमारे पास क्या है स्टाइलिश कार भी होनी चाहिए, एक एक्स्ट्रा वेजेंट हाउस होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा बड़ा बंगले जैसा हाउस होना चाहिए, और अगर एक घर है तो दो होने चाहिए, एक फ्लैट है तो दो होने चाहिए, एक कार है तो दो होनी चाहिए। इस तरह की डिज़ायर्स जो हैं बढ़ती रहती हैं। This kind of desire can lead people to destruction in the form of bankruptcy और even corrupting people and even society. और इस तरह की जो इच्छाएं होती है वो क्या है, एक दिन क्या है लोगों को बर्बाद ही कर देती हैं पूरी तरह से, बैंकरप्टसी यानी कि उसको फेलियर बना देती हैं पूरी तरह से, उसका बैंक जो है खाली कर देती हैं यानी कि दिवाला निकाल देती हैं और लोगों को विनाश के एंड पर ले आती हैं। The power of hate which is symbolises by ice is just as great as desire. और उसी तरह जैसे अभी हमने डिज़ायर के बारे में यानी कि फायर के बारे में पढ़ा, तो हेट यानी कि जो आइस है वो भी उतनी ही पावरफुल है, उतनी ही पावर है उसके अंदर भी। While desire consumes quickly, hate produces shy yet restrained devastation. हालांकि जो डिज़ायर है वो काफ़ी जल्दी से आती है, हेट प्रोड्यूसेस शाई, जो घृणा है वो थोड़ा धीरे धीरे आती है, येट रेस्ट्रेंड डेवास्टेशन, लेकिन ये भी विनाश में उतनी ही, अ, कामगार है यानी कि उतना ही विनाश करती है। For instance hate is the root cause of racism and war. और अगर हम बात करें कि हेट जो है तो हेट क्या है, इसका रूट कॉज है, इसका मेन, अ, जो रीज़न है वो हेट ही है, रेसिज्म वगैरह का या फिर वॉर के लिए, लड़ाई के लिए, एक दूसरे से घृणा का, गुस्से का। It can linger in people's mind for life time. और ये क्या है, लोगों के माइंड में, लोगों के दिमाग में पूरी ज़िंदगी ही रह जाता है कई बार तो। Moreover it consumes the hater even more than the person hated.
It thus ruins lives. और कई बार तो क्या होता है कि जो हेट होती है, जिस लोग, जिस आदमी से हम हेट करते हैं वो कम होता है, लेकिन हमें भड़काने वाले काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, तो हमारे मन में ही वो हेट जो है वो बढ़ती रहती है और इससे क्या है जो ज़िंदगियाँ हैं वो भी नष्ट हो जाती हैं। अब देखिए जी सेवनटीन्थ क्वेश्चन है इसका, ये कब पूछा गया था? सीबीएसई बोर्ड एग्जाम 2014 के अंदर। तो क्वेश्चन क्या है, how will the world end, दुनिया कैसे ख़त्म होगी? Support your answer with scientific explanation. तो आपको आपका आंसर कैसे बताना है, साइंटिफिक Explanation के थ्रू। तो चलिए पढ़ते हैं। अकॉर्डिंग टू द साइंटिस्ट, अब साइंटिस्ट के through the two reasons for destruction of the world will be either fiery core और द आइस एज। तो विनाश की जो दो चीज़ें हैं, दुनिया के विनाश के लिए जो दो कामगार चीज़ें हैं वो क्या है, फायरी कोर यानी कि या तो फायर के थ्रू या फिर आइस के through. Some scientist believed that the world would be in, uh, incinerated from the fiery, from, from its fiery core, while others were convinced that a coming ice age would destroy all living things on the earth's surface. तो अब कईयों को क्या लगता है कि जो आग है वो इतनी ज़्यादा होगी, मतलब कई साइंटिस्ट को क्या लगता है कि इंसिनरेटेड यानी कि इस तरह से भड़का दे दी, भड़का देगी आग कि हर एक जगह पर विनाश ही होगा, हर एक जगह को जला देगी ये आग। और कईयों, कई साइंटिस्ट का क्या मानना है कि जो बर्फ़ है वो इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि जो दुनिया है वो पूरी सरफेस पे पानी ही पानी होगा या बर्फ़ ही बर्फ़ होगी और ह्यूमन बीइंग लाइफ नहीं होगी। So in other words, either the deep heat or fire under the earth bed will lead to natural calamities like volcano eruptions, earthquakes and tsunami, which will one day end the world, or the melting of ice from the snow, uh, snowy mountains due to global warming will shrink the world. और अगर दूसरे शब्दों में कहें तो जो ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा हीट है या फायर है जो धरती के नीचे की तरफ है, यानी कि अगर हम खोदते हैं तो भी देखिए, अगर आप जनवरी के महीने में भी, अगर यहाँ पर जैसे मैं नॉर्थ इंडिया में रहता हूँ, तो अगर जनवरी के महीने में भी यहाँ नीचे की तरफ अगर 20 फीट तक भी खोद देंगे तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी होने लग जाएगी नीचे। हालांकि ऊपर ठंड होगी बट नीचे क्या है वो गर्मी होगी 20 फीट, यानी कि अर्थ के नीचे काफ़ी ज़्यादा गर्मी है। तो उसी वजह से क्या है, हीट या फायर जो है इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि कई बार तो क्या है वोल्केनोज़ की वजह से या अर्थक्वेक या सुनामी की वजह से ही ये दुनिया एंड हो जाएगी। और अगर हम आइसी एज की बात करें तो उसमें क्या होगा, जो बड़े-बड़े माउंटेन्स है उनके पिघलने की वजह से या ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो, अ, बड़े-बड़े माउंटेन्स हैं वो श्रिंक होते जाएंगे, मेल्ट होते जाएंगे, तो क्या है हर एक जगह पानी पानी भर जाएगा या बर्फ़ ही बर्फ़ होगी, जिसकी वजह से ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी। So as a result one day the entire world will die of the icy water. तो एक दिन क्या होगा, इस रिजल्ट पे क्या होगा, दुनिया जो है वो आइसी वाटर की वजह से ख़त्म हो जाएगी। Frost thus tries to warn people against the two, uh, greatest problems facing humanity and the consequence of human vices with an increased effectiveness.
तो एक रिजल्ट के तौर पर आइसी वाटर की वजह से दुनिया ख़त्म होगी। और फ्रोस्ट ने बाद में क्या कहा है, ट्राइज टू वार्न पीपल, यानी कि अब वो लोगों को चेता रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं, लोगों को वार्न कर रहे हैं कि ये जो दो प्रॉब्लम्स हैं जो ह्यूमैनिटी को, लोगों को फेस करनी पड़ेंगी, जिसकी वजह से क्या है, ह्यूमन जो है वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। यानी कि अगर आप बार बार इच्छाएं करते रहेंगे तो भी आप बर्बाद ही होंगे, एक दिन आपके पास पैसा ही नहीं रहेगा अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए। और अगर आप एक दूसरे से घृणा करते रहेंगे तो आप अंदर ही अंदर जल जल कर ही भस्म हो जाएंगे, यानी कि आपको खुद से ही कई बार घृणा आने लग जाएगी कि मैं कर रहा हूँ तो क्यों कर रहा हूँ। तो दोनों ही चीज़ें क्या है, डिस्ट्रक्शन में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हैं। तो इसी के साथ ये चैप्टर जो है हमारा Question-Answer कंप्लीट हो गए हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग Poem थी, उम्मीद है आपको वीडियो भी अच्छी लगी है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, जो हमारा चैनल है Solution Hub उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारा जो Facebook और Instagram अकाउंट है उस पर भी हमें फॉलो कर लीजिए ताकि नए अपडेट्स आपको रेगुलर मिलते रहें, और यूट्यूब पर भी हमें सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको इसकी यानी कि Poems की जो रेगुलर वीडियोस हैं, सभी वीडियोस हैं वो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक कर लेना, उसके थ्रू आप सभी Poems पर पहुंच सकते हैं First Flight बुक की। ठीक है जी, थैंक यू।